बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा सात हिंदी वसंत के अंतर्गत पहला पाठ, hum panchhi unmukt gagan के, जो कि एक कविता है और इसके कवि हैं शिव मंगल सिंह सुमन। हम आपको बताएँगे इस कविता का सारांश, भावार्थ और साथ ही साथ कविता पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर भी। तो आप लगातार इसी प्रकार जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे वीडियो। यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब अवश्य कर दें, बेल आइकन भी दबा दें ताकि आपको आने वाली प्रत्येक पार्ट की वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए सबसे पहले पढ़ लेते हैं कविता hum panchhi unmukt gagan के, और साथ ही साथ आप ध्यान दें हम आपको बता रहे हैं इस कविता का भावार्थ भी। हम पंछी उन्मुक्त गगन के, पिंजर बदना गा पाएँगे, कनक तीलियों से टकराकर पुलकित पंख टूट जाएँगे। यहाँ पर कवि कहते हैं कि जो पंछी होते हैं वो क्या चाहते हैं, वो कहते हैं हम पंछी उन्मुक्त गगन के, यानी कि जो हम पक्षी हैं किसके हैं, खुले आसमान के। उन्मुक्त गगन का मतलब होता है खुला आसमान। पिंजर बंद न गा पाएँगे, हम पिंजरे में बंद रहकर गा नहीं पाएँगे। कनक तीलियों से टकराकर, कनक का मतलब होता है सोना, और जो पिंजरे की जो तीलियां होती हैं, आपने देखा होगा पिंजरा, उसकी तीलियां चाहे सोने की बनी हुई हो, उससे क्या होगा, पुलकित पंख टूट जाएँगे। जो हमारे खुशनुमा पंख हैं, सुंदर जो हमारे पंख हैं, वे उसकी तीलियों से टकराकर टूट जाएँगे। हम बहता जल पीने वाले मर जाएँगे भूखे प्यासे। पक्षियाँ कहते हैं कि हम जो है क्या हैं, बहता जल पीने वाले हैं। नदियों नालों में आपने देखा होगा और तालाबों में चिड़िया जो है क्या करती है, जल पीती है। तो चिड़िया यहाँ पर कहती है कि हम जो है बहता हुआ जल पीने वाले हैं, मर जाएँगे भूखे प्यासे। कहीं भली है कटुक निबोरी, कटुक का मतलब होता है कड़वी, कटुक का मतलब कड़वी, निबोरी मतलब नीम का फल। हमें जो है कड़वी निबोली ही पसंद है। कनक कटोरी की मैदा से, सोने की कटोरी में यदि हमें पिंजरे में मैदा यानी आटा भी दिया जाए, कोई खाने की वस्तु दी जाए, उससे बढ़िया हमें क्या लगती है, स्वतंत्रता से मिली हुई कनक कटुक निबोरी यानी कि कड़वी निबोली। स्वर्ण श्रृंखला के बंधन में अपनी गति उड़ान सब भूले। स्वर्ण श्रृंखला के बंधन किसे कहते हैं, पिंजरा जो होता है, स्वर्ण श्रृंखला एक तीली के बाद एक तीली और लगी होती है। इस प्रकार से पूरा जो है पिंजरा किससे बना होता है, तीलियों से बना होता है। तो यहाँ पर जो है उसी पिंजरे की बात की जा रही है कि स्वर्ण श्रृंखला के बंधन से अपनी गति उड़ान सब भूले। यदि हम जो है पिंजरे में बंद रहेंगे, स्वर्ण श्रृंखलाओं के बंधन में बंद रहेंगे, तो क्या होगा, अपनी गति और उड़ान सब भूल जाएँगे। बस सपनों में देख रहे हैं और केवल सपनों में देखेंगे क्या, तरु की फुनगी। जो पेड़ होता है, तरु का मतलब पेड़, और पेड़ पर जब नई नई कोपलें निकलती हैं उन्हें क्या कहते हैं, फुनगी। तो पेड़ों पर नई नई जो कोपलें निकलती हैं उनके, उनको और पेड़ों पर लगे हुए झूलों को, यानी कि जब पेड़ पर पक्षी बैठते हैं तो पेड़ जब हवा चलती है तो इधर उधर हिलते हैं ना, तो उसे क्या कहते हैं, पेड़ों का झूला। तो ये केवल हम सपनों में ही देख पाएँगे। ऐसे थे अरमान की उड़ते नीले नभ की सीमा पाने। पक्षी कहते हैं कि हमारे अरमान, हमारी इच्छाएँ क्या हैं? नीले नभ की सीमा पाने। जहाँ तक जो है, जो आसमान है और उसकी जो अंतिम सीमा है, वहाँ तक हम उड़ना चाहते हैं। लाल किरण सी चोंच खोल कर चुगते तारक अनार के दाने। और चिड़ियाओं की जो चोंच होती है, अंदर से कैसी होती है? लाल होती है। तो चुगते तारक अनार के दाने, जो आसमान में तारे लगे हुए उन्हें कैसे चुगते? अनार के दानों के समान। होती सीमाहीन क्षितिज से। क्षितिज किसे बोलते हैं बच्चों? क्षितिज बोलते हैं जहाँ पर आप देखते हैं अपने घर से दूर जाके कहीं आपको दिखाई देता है, जैसे कि धरती और आसमान मिल रहा हो। तो ऐसे क्षेत्र को कहते हैं क्षितिज, जहाँ पर आपको धरती और आसमान मिलता हुआ नजर आता है। तो पक्षी क्या चाहते हैं? होती सीमाहीन क्षितिज से, जहाँ तक जो है धरती और आसमान का मेल होता है, वहाँ तक हम क्या करते हैं? इन पंखों की होड़ा हेड़ी, यानी कि वहाँ तक हम जो है उड़ते, या क्षितिज मिलन बन जाता, या तो हम जो है उससे मिल जाते, या तंती सांसों की डोरी, या जो है अपने प्राण त्याग देते। नीड़ न दो चाहे टहनी का, कि नीड़, नीड़ का मतलब होता है घोंसला, चाहे तो हमें टहनी पर घोंसला मत बनाने दो, आश्रय छिन्न भिन्न कर डालो, चाहे जहाँ पर हम रहते हैं हमारा निवास स्थान या आश्रय को तोड़ डालो, लेकिन पंख दिए हैं तो आकुल उड़ान में विघ्न न डालो। लेकिन ईश्वर ने या कुदरत ने हमें जो पंख दिए हैं तो उन्हें उड़ने दो, हमें पंखों के साथ उड़ने दो। आकुल उड़ान यानी कि जो हमारी उड़ान करने की जो इच्छा है, बहुत तीव्र इच्छा है, उसमें विघ्न मत डालो। यानी कि कुल मिलाकर पक्षी कहते हैं कि हमें पिंजरे में बंद मत रखो। ठीक है, तो इस प्रकार से इस कविता को आप जो है यहाँ से पढ़ सकते हैं और इसका सारांश जो है हम आपको अब बताने वाले हैं। चलिए ज़्यादा देर न करते हुए अब जान लेते हैं इस कविता का सारांश। तो यहाँ पर जो है पाठ का सारांश आप किस प्रकार से लिख सकते हैं। यह कविता कवि शिव मंगल सिंह सुमन द्वारा लिखी गई है, जिसमें कवि ने पक्षियों के माध्यम से स्वतंत्रता के मायने समझाए हैं। पक्षी कह रहे हैं कि हम खुले आसमान में रहते हैं, यदि हमें पिंजरे में बंद कर दिया गया तो हम अपना मधुर गीत नहीं गा पाएंगे। सोने के पिंजरे में भी खुशी से फड़फड़ाते हमारे पंख उससे टकराकर टूट जाएंगे। पक्षी कहते हैं हमें नदियों झरनों का बहता जल पीना पसंद है, पिंजरे के अंदर हमारी भूख प्यास नहीं मिटेगी। हमें आज़ाद रहकर कड़वे नीम का फल खाना गुलामी में रहकर सोने की कटोरी में मैदा खाने से ज़्यादा पसंद है। पक्षी कहते हैं सोने की जंजीरों के बंधन में रहकर हम अपनी चाल और उड़ने का ढंग सब भूल जाएंगे। हम तो वृक्ष की ऊंची डालियों पर झूला झूलने का सपना देखते हैं। पक्षियों की इच्छा खुले नीले आसमान में उड़ने की है। उड़ते हुए वे आसमान की सीमा को छूना चाहते हैं। वे अपनी चोंच से आसमान के तारों को अनार के दानों के समान चुगना चाहते हैं। आसमान में उड़ते हुए पक्षियों में एक होड़ा होड़ी सी लग जाती है। वे आसमान की उस सीमा को छू लेना चाहते हैं जिसका कोई अंत नहीं है।
वे यही इच्छा लेकर आसमान में उड़ते हैं कि या तो वे मंजिल को प्राप्त कर लेंगे या फिर मंजिल पाने की चाह में उनकी साँसें ही उखड़ जाएँगी, अर्थात वे मर जाएँगे। तो इस प्रकार से बच्चों, ये था यहाँ पर इस कविता पाठ का सारांश। इसके बाद बच्चों आगे बात करते हैं अभ्यास प्रश्नोत्तर में, और इस पाठ में जो प्रश्न दिए हुए हैं, सबसे पहला प्रश्न है, हर तरह की सुख सुविधाएँ पाकर भी पक्षी पिंजरे में बंद क्यों नहीं रहना चाहते? तो ध्यान दें बच्चों, पक्षी जो है पिंजरे में बंद क्यों नहीं रहना चाहते? उत्तर में आप लिख सकते हैं, पक्षियों के पास पिंजरे के अंदर वे सारी सुख सुविधाएँ हैं जो एक सुखी जीवन जीने के लिए आवश्यक होती हैं, लेकिन वह परतंत्र है, यानी कि गुलाम है। हर तरह की सुख सुविधाएँ पाकर भी पक्षी पिंजरे में बंद नहीं रहना चाहते, क्योंकि उन्हें बंधन नहीं अपितु स्वतंत्रता पसंद है। वे खुले आकाश में ऊँची उड़ान भरना, नदी झरनों का बहता जल पीना, कड़वी निबोरियाँ खाना ही पसंद करते हैं। कवि ने पक्षी के माध्यम से बंधन मुक्त जीवन की कल्पना की है। तो इस प्रकार से आप अपना उत्तर लिख सकते हैं यहाँ पर बच्चों। ये पहला प्रश्न है और उसका उत्तर अच्छे से याद भी करें। इसके बाद बात करते हैं यहाँ पर दूसरा प्रश्न है, पक्षी उन्मुक्त रहकर अपनी कौन-कौन सी इच्छाएँ पूरी करना चाहते हैं? उत्तर में लिखेंगे, पक्षी उन्मुक्त रहकर नीम के पेड़ से कड़वी निबोरियां खाना, खुले और विस्तृत आकाश में उड़ना, नदियों झरनों का बहता जल, बहता हुआ शीतल जल पीना, पेड़ की सबसे ऊँची टहनी पर झूलना और क्षितिज से मिलन करने की होड़ करते हुए अन्य पक्षियों के साथ उड़ान भरना इत्यादि इच्छाओं को पूरी करना चाहते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार से आप लिख सकते हैं। और ये जो है आपका दूसरा प्रश्न है बच्चों और उसका उत्तर। इसके बाद बात करते हैं यहाँ पर तीसरा प्रश्न है, भाव स्पष्ट कीजिए, या तो क्षितिज मिलन बन जाता या तंती सांसों की डोरी। तो यहाँ पर आपने भाव स्पष्ट करना है इन लाइनों का, या तो क्षितिज मिलन बन जाता या तंती सांसों की डोरी। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे आप? उत्तर लिखेंगे, प्रस्तुत पंक्ति का भाव यह है कि पक्षी क्षितिज के अंत तक जाने की चाह रखते हैं, जो कि मुमकिन नहीं है, परंतु फिर भी क्षितिज को पाने के लिए पक्षी किसी भी स्थिति का सामना करने के लिए तैयार हैं। यहाँ तक कि वे इसके लिए अपने प्राणों को भी न्यौछावर कर सकते हैं। अर्थात स्वतंत्रता की कीमत उनके लिए प्राणों से बढ़कर है। तीसरा प्रश्न है और उसका उत्तर। चौथा प्रश्न आता है बच्चों, और चौथे प्रश्न में दो प्रश्न है यहाँ पर। 4.1 यानी कि चौथे का पहला, बहुत से लोग पक्षी पालते हैं, पक्षियों को पालना उचित है अथवा नहीं? अपना विचार लिखिए, अपने विचार आप यहाँ पर लिखेंगे। उत्तर में लिख सकते हैं, मेरे अनुसार पक्षियों को पालना बिल्कुल भी उचित नहीं है, क्योंकि ईश्वर ने उन्हें उड़ने के लिए पंख दिए हैं, इसलिए उन्हें बंधन में रखना सर्वथा अनुचित है। अपनी इच्छा से ऊँची से ऊँची दूर तक उड़ान भरना, पेड़ों पर घोंसले बनाकर रहना, नदी झरनों का जल पीना, फल फूल खाना ही उनकी स्वाभाविक प्रवृत्ति है।
आप किसी को भी कितना ही सुखी रखने का प्रयास करें, परंतु उसके स्वाभाविक परिवेश से अलग करना अनुचित ही माना जाएगा। आज़ादी अनमोल है, सैकड़ों स्वर्णिम मुद्राएँ देकर भी उसे खरीदा नहीं जा सकता। तो इस प्रकार से आप लिख सकते हैं, आप अपने हिसाब से भी लिख सकते हैं बच्चों। ये तो मैंने अपने विचार से आपको बताया कि इस प्रकार से आप लिख सकते हैं, चाहे तो आप अपने हिसाब से भी इसका उत्तर लिख सकते हैं जैसे आपको उचित लगे। इसके बाद 4.2 यानी कि जो है चौथे प्रश्न का दूसरा पार्ट है यहाँ पर, क्या आपने या आपकी जानकारी में किसी ने कभी कोई पक्षी पाला, उसकी देखरेख किस प्रकार की जाती होगी, लिखिए। तो यदि आपके जान पहचान में किसी ने पक्षी पाला है और उन्होंने उसकी देखभाल किस प्रकार से की, इस बारे में आप लिख सकते हैं, उत्तर लिख सकते हैं। एक बार एक घायल कबूतर हमारे घर आ गया, जिसकी हमने देखभाल की और उसके ठीक होने के बाद वह हमारे साथ ही रहने लगा। सब घर वालों के लिए वह कौतूहल का विषय बन गया था। हम सब घर वालों घर वाले एक नन्हे बच्चे की तरह उसकी देखभाल करते थे। उसे रोज़ नहलाया जाता, उसके खाने पीने का बराबर ख्याल रखा जाता, लेकिन उस हमने उसे पिंजरे में नहीं रखा, बल्कि वह अपनी इच्छा अनुसार पूरे घर में उड़ता फिरता था। इस प्रकार से हम अपने पक्षी का पूरा ख्याल रखते थे। देख रहे हैं ना आप किस प्रकार से रखा गया पक्षी का ख्याल, तो आप भी अपने हिसाब से लिख सकते हैं। उसके बाद पांचवा प्रश्न है, पक्षियों को पिंजरे में बंद करने से केवल उनकी आज़ादी का हनन ही नहीं होता, अपितु तो पर्यावरण भी प्रभावित होता है। इस विषय पर दस पंक्तियों में अपने विचार लिखिए। तो यहाँ पर आपने दस पंक्तियाँ लिखनी है। उत्तर में आप लिख सकते हैं, पक्षियों को पिंजरे में बंद करने में करने से सबसे बड़ी समस्या पर्यावरण में आहार श्रृंखला असंतुलित हो जाएगी। जैसे घास को छोटे कीट खाते हैं तो उन कीटों को पक्षी खाते हैं, आपको मालूम है ना। यदि पक्षी न रहे तो इन कीटों की संख्या में वृद्धि हो जाएगी, जो हमारी फसलों के लिए उचित नहीं है। इस कारण पर्यावरण असंतुलित हो जाएगा। पक्षी जब फलों का सेवन करते हैं तब बीजों को यहाँ वहाँ गिरा देते हैं, जिसके फलस्वरूप नए नए पौधे पनपते हैं। कुछ पक्षी हमारी फैलाई गंदगी को खाते हैं, जिससे पर्यावरण साफ रहता है। यदि वे पक्षी नहीं रहेंगे तो पर्यावरण दूषित हो जाएगा और मानव कई बीमारियों से ग्रस्त हो जाएगा। अतः है जिस प्रकार पर्यावरण जरूरी है उसी प्रकार पक्षी भी जरूरी है। दोनों एक दूसरे के पूरक हैं, एक के बिना दूसरे की कल्पना नहीं की जा सकती। तो आई बात समझ में? तो इस प्रकार से आप अपना उत्तर लिख सकते हैं। यहाँ पर पांचवा प्रश्न है और यहाँ पर उत्तर आप देख सकते हैं और ठीक इसी प्रकार लिखें, इसे अच्छे से समझें, याद भी करें। आगे आते हैं बच्चों प्रश्न भाषा की बात के प्रश्न हैं और भाषा की बात में पहला प्रश्न आपके लिए यहाँ पर छठा प्रश्न, स्वर्ण श्रृंखला और लाल किरण। आप देख रहे हैं ना, स्वर्ण के नीचे एक लाइन लगी हुई है, अंडरलाइन किया हुआ है, और लाल के नीचे भी अंडरलाइन किया हुआ है यहाँ पर।
तो यहाँ पर स्वर्ण श्रृंखला और लाल किरण सी में रेखांकित शब्द गुणवाचक विशेषण है। कविता से ढूंढकर इस प्रकार के तीन और उदाहरण लिखिए। तो आप लिख सकते हैं उत्तर में, कविता से ढूंढ के पुलकित पंख, कटुक निबोरी और कनक कटोरी। तो ये आपका उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है बच्चों, सातवां प्रश्न है, भूखे प्यासे में द्वंद्व समास है। यहाँ पर देख रहे हैं ना आप, ये द्वंद्व समास का उदाहरण है, भूखे प्यासे। और इनके बीच में जो चिन्ह लगा हुआ है इसे कहते हैं सामासिक चिन्ह। तो प्रश्न को फिर से पढ़ें, भूखे प्यासे में द्वंद्व समास है, इन दोनों शब्दों के बीच लगे चिन्ह को सामासिक चिन्ह, ये देख रहे हैं ना आप, इस प्रकार का लगा हुआ है, डैश लगा हुआ है, कहते हैं। इस चिन्ह से और का संकेत मिलता है। तो इस चिन्ह का मतलब क्या होता है, और। ध्यान दें, ये जो यहाँ पर जो है एक चिन्ह लगा हुआ है, इसे कहते हैं सामासिक चिन्ह और इसका मतलब होता है और। इसी प्रकार इस चिन्ह से और का संकेत मिलता है, जैसे भूखे प्यासे, भूखे और प्यासे, और भूख और प्यास, आप समझ सकते हैं इसे, इसका मतलब क्या हुआ, भूख और प्यास। इस प्रकार के दस अन्य उदाहरण खोजकर लिखिए और आप लिख सकते हैं अमीर गरीब, आप लिख सकते हैं उत्तर में अमीर गरीब, इसका मतलब क्या होगा, अमीर और गरीब। इसी प्रकार सुख दुख, सुख और दुख, रात दिन, रात और दिन, तन मन, तन और मन, मीठा खट्टा, तो मीठा और खट्टा, अपना पराया, अपना और पराया, पाप और पुण्य, पाप पुण्य, सही गलत, सही और गलत, ठीक है। धूप छाँव, तो धूप और छाँव, सुबह शाम, सुबह और शाम। तो इस प्रकार से यहाँ पर जो आपको जो है उत्तर लिखना आपने, इस जो चिन्ह को आप देख रहे हैं, इस चिन्ह का मतलब क्या होता है, और इसे क्या कहते हैं, सामासिक चिन्ह। और एक इसका उदाहरण है द्वंद्व समास का, ठीक है। तो समास के बारे में बच्चों और अधिक आपको यदि जानकारी लेनी हो तो आप जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं, वहां पर आपको समास से संबंधित एक वीडियो देखने को मिलेगी, उसे आप क्लिक करें और समास के बारे में अच्छी सी जानकारी लें कि समास कौन-कौन से होते हैं और किस प्रकार से आप द्वंद्व समास की पहचान कर सकते हैं। तो इसके साथ ही बच्चों इस पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर यहाँ पर समाप्त होते हैं। उम्मीद है कि आपको अच्छे से समझ आए होंगे। इसी प्रकार सभी पाठों के प्रश्न उत्तर जानने के लिए आप लगातार जुड़े रहें हमारे साथ और देखते रहे अपने सारे पाठों के प्रश्न उत्तर।